हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल cooking Mukhiya पर। anda curry ki sabji भी फेल है इस सब्जी के आगे। जब कोई सब्जी घर में ना हो तो बनाए शुद्ध शाकाहारी egg curry ki sabji मेरे तरीके से। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं बनाना। यहाँ पे दो हरी मिर्च को हम बारीक बारीक काट लेंगे और एक बॉल में हमने यहाँ पे बेसन लिया, एक कटोरी छान कर लिया है। अब इसमें मसाले डाल लेंगे। तो आधा टीस्पून काली मिर्च, एक टीस्पून धनिया, एक चौथाई टीस्पून हल्दी, एक चौथाई टीस्पून हमने यहाँ पे लाल मिर्च डाली है। अजवाइन को हाथ से क्रश करके डाल देंगे और नमक को डाल देंगे। एक टीस्पून हमने यहाँ पे घी लिया है, इसमें कोई सोडा नहीं डालेंगे इसलिए हमने इसमें घी डाला है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे एक सेमी सॉफ्ट डो लगा लेंगे। इसका ज़्यादा हार्ड डो ना लगाएं क्योंकि अभी बेसन को जब रेस्ट करेगा तो डो हमारा थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा। इसमें थोड़ा सा घी लगा के इस तरह से 10 मिनट के लिए हम इसे रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तब तक इधर हम मसाले पीस लेंगे। तो यहाँ पे दो प्याज, एक टमाटर, दो हरी मिर्च और छः से सात हमने लहसुन की कलियाँ और थोड़े से हमने यहाँ पे काजू लिए हैं। इसे हम पीस लेंगे ग्राइंडर जार में डालकर। तो देखिए इस तरह से हमारा ये पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। अब यहाँ पे हमने थोड़ा सा पनीर को ग्रेट करके रख लिया था, इसमें हम थोड़े से मसाले डाल देंगे। तो हमने नमक, दो पिंच हल्दी, दो पिंच हमने यहाँ पे काली मिर्च और थोड़ी यहाँ पे हमने धनिया और थोड़ा सा हमने ही लाल मिर्च डाला है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके छोटे-छोटे बॉल बना लेंगे इस तरह से। अब हम अपने डो को देख लेते हैं। तो देखिए डो हमारा अच्छा बना है। इसे एक से दो मिनट इस तरह से और गूँथ लेंगे। अब इसका एक छोटा सा पार्ट ले लेंगे और इस तरह से हम इसमें, जिस तरह से हम कचौड़ी भरते हैं ना, बस उसी तरह से करना है। और इसमें हम पनीर की बॉल्स रख देंगे, इसे अच्छे से पैक कर देंगे। इसमें जो भी एक्स्ट्रा निकले बेसन उसको निकाल दें। इस तरह से एक बॉल बना लें। तो देखिए हमने यहाँ पे छोटी-छोटी बॉल बनाई, इसी तरह से हम दूसरा बना लेंगे। हाथों में थोड़ा सा घी या तेल लगा लें जिससे ये चिपके नहीं। इसी तरह से हम सारे बना लेंगे। इस सब्जी को बनाना बहुत ही आसान है। इस तरह से आप बनाएंगे ना तो सभी उंगलियां चाटने पर मजबूर हो जाएंगे। यहाँ पे हमने दो चम्मच ऑयल लिया है, इसमें थोड़ी सी हींग डाली है, आधा टीस्पून हल्दी और एक टीस्पून धनिया और आधा टीस्पून गरम मसाला और एक टीस्पून यहाँ पे हमने कश्मीरी लाल मिर्च ली है। इसे हम भून लेंगे मसालों को। अब यहाँ पे हमने जो मसाला पीसा था उसको डाल देंगे। मसालों को हमें अच्छे से भूनना है। इसमें हमने थोड़ा सा नमक डाल दिया है। जब तक मसालों से ऑयल सेपरेट ना हो जाए, देखिए इस तरह से, तब तक हमें मसाले भूनने हैं, तभी सब्जी हमारी अच्छी बनेगी।
अब इसमें हम पानी डाल देंगे जैसी आपको ग्रेवी चाहिए। ये बॉल हमने बना के रख लिए हैं बेसन के। अब इस तरह से हम प्लेट लेंगे जाली वाली। अब इसमें अपने बॉल को रख देंगे। इसमें हमने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया था पहले ही। इसे हमने थोड़ा दूर दूर रखा है क्योंकि ये फूलेंगे।
दस मिनट ढककर।
हमने इसे पका लिया है। देखिए फूल के ये डबल हो गए हैं। आप इसे पानी में भी उबाल के बना सकते हैं, लेकिन इस तरह से बनाएंगे तो सब्ज़ी जल्दी बन जाएगी। अब इनको निकाल लेंगे हम। तो देखिए ग्रेवी देखिए कितनी शानदार हमारी बनी है, देखने में ही कितनी अच्छी लग रही है। अब इन बॉलों को हम डाल देंगे, बेसन के बॉल्स को हम इसमें डाल देंगे। इसे पाँच मिनट ढककर हम पकाएंगे। तो देखिए सब्जी हमारी बनकर तैयार हो गई है। आप रोटी चावल किसी के साथ भी खा सकते हो, ये इतनी टेस्टी बनती है। अब इसमें हरा धनिया डाल देंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। इसे अब हमने सर्व कर लिया है। इसे हम आपको काट के दिखाएंगे तो बिल्कुल anda curry से कम नहीं लगेगी, उससे ज़्यादा अच्छी ही लगेगी। Thanks for watching, take care, bye.